Hi friends, welcome to Mybasickitchen. आज मैं बनाना सिखा रही हूँ kulhad pizza. ये आजकल की बहुत ही ट्रेंडिंग और viral recipe है, आपने ज़रूर देखा होगा यूट्यूब पे और इंस्टाग्राम पे, और बहुत आसान है बनाने में। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले एक बाउल में मैंने ले लिए हैं थोड़े से प्याज और थोड़े से टमाटर और थोड़ी सी कैप्सिकम यानी कि हरी वाली शिमला मिर्च। इन सब में मैं डालूंगी थोड़े से पनीर के क्यूब्स। आप चाहें तो इसमें स्वीट कॉर्न और ऑलिव्स और अपनी कोई भी मन पसंदीदा वेजिटेबल कुछ भी डाल सकते हैं। उसके बाद मैंने कुछ ब्रेड के टुकड़े लिए हैं। ज़्यादातर जो सबसे एंड का पीस होता है ब्रेड का वो काफ़ी अच्छा लगता है इसमें, तो उसके टुकड़े करके आप इसमें डालें। फिर मैंने डाला है थोड़ा सा पिज़्ज़ा सॉस, टोमेटो केचप और थोड़ा सा मैंने डाला है गार्लिक बटर। गार्लिक बटर दोस्तों कुछ नहीं होता, बटर में बस आप थोड़ा सा गार्लिक पाउडर मिला दें। अगर आपके पास गार्लिक पाउडर नहीं है तो सिंपल है कि आप कुटा हुआ लहसुन मिला दें उसमें। उसके बाद डालें चिली फ्लेक्स, थोड़ा सा मोज़रेला चीज़ और ऑरिगेनो। और हमारी ये फिलिंग देखिए तैयार है मिक्स होके। और बस अब इसको कुल्हड़ में फिल करेंगे हम, आधे तक फिल करें। उसके बाद आप इसमें थोड़ा सा मोज़रेला चीज़ बीच में और ऐड करें, ये देखिए इस तरीके से। और फिर दोबारा से जो फिलिंग है ऊपर तक फिल कर दें, टॉप तक। और बस उसके ऊपर फिर दोबारा से हम एक मोज़रेला चीज़ की अच्छी सी लेयर बिछा देंगे। दोस्तों ये आप किसी भी पार्टी में भी बना सकते हैं, काफ़ी अच्छा लगता है खाने में और बहुत जल्दी प्रिपेयर हो जाता है। मैंने इसे airfryer में बनाया है, आप चाहें तो अगर आपके पास माइक्रोवेव हो या oven हो उसमें भी बना सकते हैं। और अगर आपके पास ऐसा कुछ नहीं है तो आप सीधा कढ़ाई में भी बना सकते हैं। आप कढ़ाई में इन्हें रख दीजिए और बंद करके रख दीजिए मीडियम से स्लो की आंच पर कम से कम 20 मिनट तक, जब तक कि इसका चीज़ ऊपर से मेल्ट ना होने लगे। तो बस देखिए मैंने airfryer पे ये 190 डिग्रीज़ पे 10 मिनट के लिए पकाया था, तो मेरा जो चीज़ है अच्छे से ब्राउन हो गया है, ये देखिए मेल्ट हो गया है और एकदम परफेक्ट kulhad pizza बनके तैयार है। दोस्तों ये आप किसी भी पार्टी में या बच्चों के लिए इवनिंग स्नैक्स में बना सकते हैं, बहुत आसानी से बन जाता है, खाने में काफ़ी अच्छा लगता है। आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताएं कमेंट सेक्शन में। और हाँ, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए। ये देखिए कितना ज़्यादा अच्छा बना है ये हमारा kulhad pizza.